आज हम सिखेंगे भिन्ड के निम्नलिखित प्रकार उचिद भिन्ड, विशम भिन्ड और मिश्रद भिन्ड आए इस वीडियो के शुरुवात करते हैं हम एक मज़ेदार सवाल से अगर आपको एक चॉकलेट दी जाए और इन्हें तीन लोगों में बराबर रूप से बाटने के लिए कहा जाए तो हर व्यक्ति को कितनी चॉकलेट मिलेगी? सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं इसके लिए हमें चॉकलेट के तीन बराबर भाग बनाने होंगी जिससे की प्रतियक व्यक्ति को एक भाग मिल सके इस प्रकार प्रतियक व्यक्ति को तीन में से एक भाग यानि की एक तिहाई चॉकलेट मिलेगी इस प्रकार की संख्या जो पूर्ण का कुछ भाग व्यक्त करती है एक भिन यानि फ्राक्शन कहलाती है पिन्न अंश बटा हर के रूप में व्यक्त की जाती है पुर्ण के सभी बराबर भागों के संख्या हर यानि डिनोमिनेटर और लिये गए भागों के संख्या अंश यानि नुमरेटर कहलाती है जैसा कि आप देख सकते हैं, इस पिन्न में अंश एक हर तीन से छोटा है ऐसे बिन जिसका अंश हर से छोटा होता है कहलाती है उचित बिन यानी proper fraction एक बटे तीन के ही जैसे कुछ और उचित बिन है जैसे तीन बटे पांच, छो बटे साथ, पित्यादी चलिए इन्हे संख्यारेखा पर व्यक्त करें क्या आप बता सकते हैं हम भिन्नों को संख्यारेखा पर कैसे व्यक्त कर सकते हैं सोचिए सोचिए आपने सही सोचा एक बटे तीन को संख्यारेखा पर व्यक्त करने के लिए इकाई दूरी के तीन बराबर भाग बनाएंगे इनमें से पहला भाग होगा एक बटे तीन इसी तरह तीन बटे पांच के लिए एक आई दूरी के पांच भाग करेंगे और इनमें से तीन भाग लेकर भिन्ण तीन बटे पांच व्यक्त करेंगे इसी तोलों हम 6 बटे साथ भी संख्यारेखा पर व्यक्त कर सकते हैं इन सभी के संख्यारेखा पर नीरूपन यानि रेप्रेजन्टेशन को देखते हुए आप जरूर समझ गए होंगे कि ये सभी भिन्न एक के बाई और होने के कारण एक से छोटे हैं और शुन्ने के दाई और होने के कारण शुन्ने से बड़े हैं हम कह सकते हैं कि जब भी नीचे की संख्या यानि हर उपर की संख्या यानि अंश से बड़ी हो तो भिन्न का मान शुन्ने से बड़ा लेकिन एक से कम होता है ऐसे बिन्न जिसका मान शून्य से एक तक होता है एक उचित बिन्न होती है अब मान लीजिए आपको पांच चॉकलेट दी और इन्हें तीन लोगों में बराबर रूप से बाटने के लिए कहा तो हर एक व्यक्ति को कितनी चॉकलेट मिलेगी इसके लिए हमें प्रत्येक चॉकलेट के तीन बराबर भाग बनाने होंगे और प्रत्येक व्यक्ति को चॉकलेट का एक तिहाई भाग देना होगा इस तरह से प्रत्येक व्यक्ति के पास एक तिहाई चॉकलेट के पांच भाग आएंगे इसलिए हम कह सकते हैं कि हर एक व्यक्ति को पांच पटे तीन चॉकलेट मिलेगी इस भिन्न में पांच अंश और तीन हर है क्या यह एक उचित भिन्न है? विचार करे आपने सही पहचाना यह अंश हर से बड़ा है इसलिए यह एक उचित भिन्न नहीं हो सकती ऐसे भिन्न जिनका अंश यानि नियूमरेटर हर यानि डिनॉमिनेटर से बड़ा होता है कहलाती है एक विशम भिन्न यानि इंप्रॉपर फ्राक्शन यदि आप एक भिन्न को एक बकसा और उसमें मौजूद वस्तूओं के रूप में समझते हैं तो हर आपको बताता है कि एक बकसे में कितनी वस्तूओं रखी जा सकती है जबकि अंश आपको बताता है कि वास्ताओं में बकसे में कितनी वस्तूओं है विशम भिन्न का मतलब है कि बक्से की शमता से अधिक वस्तुएं है यानि कि इन वस्तुवों को रखने के लिए एक से अधिक बक्से आवश्यक है कुछ और विशम भिन्न है 7 बटे 2, 11 बटे 3, 16 बटे 7, इत्यादी आईए इन्हें भी संख्यारेखा पर निरुपित करें 7 बटे 2 को संख्यारेखा पर निरुपित करने के लिए पहले हम इकाई दूरी को 2 बराबर भागों में पाटेंगे और 7 भाग लेंगे इसी तरह 11 बटे 3 को संख्यारेखा पर निरुपित करने के लिए इकाई दूरी के तीन बराबर भाग बनाएंगे और इनमें से ग्यारह भाग लेंगे इसी तरह 16 बटे साथ के लिए संख्या रिखा पर इकाई दूरी के साथ बराबर भाग करेंगे और इनमें से 16 बाग लेंगे जैसा कि आप देख सकते हैं इन में से हर एक भिन्न एक के दाई ओर है इसलिए एक से बड़ी है इस तरह से हम कह सकते हैं कि जब भी बटा के उपर की संख्या यानि आंश बटा के नीचे की संख्या यानि हर से बड़ी होगी तो ऐसी भिन्न का मान एक से बड़ा होता है ऐसी सबे भिन्न विशम भिन्न कहलाती है पांच चॉकलेट को तीन लोगों में बराबर रूप से बाटने का एक और तरीका भी है पहले हम प्रतियक व्यक्ति को एक चॉकलेट देंगे और बची दो चॉकलेटों में से हर एक के तीन भाग बनाकर इन में से प्रतियक व्यक्ति को दो भाग देंगी इस तरह से प्रतियक व्यक्ति के पास एक पूर्ण चॉकलेट है और तीन में से दो भाग है इसे हम एक सही दो बटे तीन इस प्रकार व्यक्त करते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं इस भिन्ण में एक पूर्ण संख्या यानि होल नमबर है और एक उचध भिन्ण है ऐसे भिन्ण जिसमें एक पूर्ण संख्या और एक उचध भिन्ण होती है कहलाती है एक मिशृत भिन्ण यानि mixed fraction एक सही तो बटे तीन के अलावा मिश्रित भिन्न के और उधारण है एक सही एक बटे दो, दो सही एक बटे चार, तीन सही तीन बटे पांच इत्यादी तो आज हमने सीखे भिन्न के निम्नलिखित प्रकार अगले वीडियो में इनसे जुड़े कुछ उधारणों को देखेंगे आज हम देखेंगे भिन्न के निम्नलिखित प्रकारों से संबंदित उधारण निम्नलिखित में से उचित भिन्न यानि प्रॉपर फ्राक्शन, विशं भिन्न यानि इंप्रॉपर फ्राक्शन और मिश्रित भिन्न यानि मिक्स फ्राक्शन पहचानिए जब भी बटा के नीचे की संख्या यानि हर बटा के उपर की संख्या यानि अंश से बड़ी होती है तो यह एक उचित भिन्न होती है इस भिन्न का मान शुन्य से बड़ा लेकिन एक से कम होता है दी संख्याओं में 23 पटे 25 और 13 पटे 19 उचित भिन्न है इसी तरह कि आप बता सकते हैं जब बटा के उपर की संख्या यानि अंश, बटा के नीचे की संख्या यानि हर से बड़ी होती है तो कौन से भिन्न होती है? सोचिए सोचिए बिलकुल सही यह एक विशम भिन्न होती है इस भिन्न का मान एक से बड़ा होता है दी संख्याओं में 13 बटे 7 और 17 बटे 14 विशम भिन्न है इसी प्रकर ऐसे भिन्न जिसमें एक पूर्ण संख्या और एक उचित भिन्न होती है कहलाती है एक मिश्रित भिन्न इस तरह से दी और 5 सही 12 बटे 17 मिश्रित भिन्न है अब हम भिन्नों में परिवर्तन से संबंदित उदाहरन देखेंगे लेकिन इससे पहले आईए समझे भिन्नों में परिवर्तन कैसे करते हैं मान लीजिए हमने 5 चॉकलेट ली हमें इने 3 बराबर भागों में बाटना है इसके लिए हम हर एक चॉकलेट को 3 बराबर हिस्सों में विभाजित करेंगे अब हर एक चॉकलेट का एक हिस्सा एक भाग में रखकर सभी चॉकलेट के 3 बराबर भाग बना लेंगे तो बताईए हर एक भाग में कितने चॉकलेट आएगी? सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं चुकि हमने प्रत्यक चॉकलेट के तीन बड़ाबर हिस्से किये इसलिए हम हर याने डिनॉमिनेटर लिखेंगे तीन और हमने पाँच हिस्से लिए इसलिए अन्च याने डिनॉमिनेटर होगा पाँच इस तरव से हर एक भाग में पाँच बटे तीन चॉकलेट आएगी यह एक विशम भिन्द है आईए इसका मिश्रित भिन्द में परिवर्थन करे अगर हम इन पाँच भागों में से तीन भाग लेकर इन्हें जोड़ते हैं तो हमें एक पूर्ण चॉकलेट मिलेगी तो बताईए बची चॉकलेट के लिए भिन्द क्या होगी चुकि यहाँ तीन में से दो भाग बचे हैं इसलिए भिन्द होगी दो बटे तीन भाग देते हैं यानि कि भिन्द पांच बटे तीन को विभाजन के रूप में व्यक्त करते हैं फिर हम भाग देकर भाग फल यानि कोशंट और शेश फल यानि रिमेंडर प्राप्त करते हैं और फिर मिश्रित भिन्द को इस प्रकार व्यक्त करते हैं इससे मिश्रित भिन्न प्राप्थ होगी, एक सही दो बटे तीन. इसी तरह अगर मिश्रित भिन्न एक सही दो बटे तीन का विशम भिन्न में परिवर्थन करना होगा, तो यह हम कैसे करेंगे? जैसा कि आप देख सकते हैं, यहां हर तीन है, इसलिए हम सभी पूर्ण चॉकलेट के तीन बराबर भाग बनाएंगे. यहां सभी भागों की गिंती है पांच और हर है तीन, इसलिए विशम भिन्न लिखी जाएगी पांच पटे तीन. गणित मया परिवर्दन करने के लिए, पहले हम पूर्ण संख्या को हर से गुणा कर अंश में जोडते हैं, जैसे यहां एक को तीन से गुणा कर इसमें दो जोडने पर परिणाम पांच प्राप्त होगा, यानि कि पहले हम सभी लिये गए भागों की संख्या प्राप्त करते हैं और फिर परिणाम की नीचे एक पून को कितने भागों में विभाजित किया है इसकी संख्या हर के स्थान पर रखते हैं इससे हमें भिन्न पांच पटे तीन प्राप्त होती है जो एक विशम भिन्न है इस प्रकार हम विशम भिन्न को मिश्रित भिन्न में और मिश्रित भिन्न को विशम भिन्न में व्यक्त कर सकते है अगला उदाहरण निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है अगर 40 मीटर रसी के 7 भाग बनाने हैं तो हर एक भाग के लंबाई 40 का साथ से विभाजन की संक्रिया से प्राप्त की जा सकती है इसी को हम भिन्न के रूप में व्यक्त करते हैं 40 बटे 7 मीटर इस तरह से पहला ऑप्शन सही है 40 बटे 7 मीटर यह लंबाई विशम बिन्य के रूप में व्यक्त की गई है आईए से मिश्रिद बिन्य के रूप में व्यक्त करे मिश्रिद बिन्य में व्यक्त करने के लिए हम अंश 40 को हर 7 से भाग देते हैं यानि कि 40 विवाजत 7 के रूप में व्यक्त करते हैं भाग देने पर फाग फल 5 मिलता है और शेश फल 5 मिलता है और फिर हम मिशुद भिन्न को इस प्रकार फ्यक्त करते हैं इस तरह से यहां मिशुद भिन्न होगी 5 सही 5 बटे 7 यानि कि दूसरा कथन भी सही है आज हमने देखे भिन्न के निम्नलिखित प्रकारों से संबंदित उदाहरन अगले वीडियो में इनसे जुड़ी कुछ मिथ्याधार्णाओं को तूर करेंगे आज हम देखेंगे भिन्न के निम्नलिखित प्रकारों से संबंदित मिथ्याधार्णाएं मिध्याधारणा एक मोना और रीना भिन्नो यानि फ्राक्शन्स पर अपना होमवर्क कर रही है उनको साथ बटे चार को मिश्रित भिन्न यानि मिक्स फ्राक्शन में परिवर्तन करना था 7 बटे 4 के मिश्रित भिन मोना ने 3 सही 1 बटे 4 और रीना ने 1 सही 3 बटे 4 लिखी क्या बता सकते हैं किसने सही मिश्रित भिन लिखी कई बार विशम भिन याने improper fraction से मิश्रित भिन में परिवर्तन करते समय भागफल और शेशफल को बिन्न में सही प्रकार से व्यक्त नहीं किया जाता जैसे साथ बटे चार के लिए साथ को चार से विभाज़त किया जाता है जिससे एक भागफल और तीन शेशफल प्राप्त किया जाता है लेकिन मिशृत बिन्न लिखते समय पूर्ण के स्थान पर शेश फल को लिखा जाता है और अंश के स्थान पर भागफल को लिखा जाता है इससे गलत जवाब 3 सही 1 बटे 4 प्राप्त होता है यानि कि मूना का जवाब गलत है सही समझ यह है कि भाग फल को पूर्ण के स्थान पर लिखा जाता है और शेश फल को अंश के स्थान पर इस समझ से सही मिशृत बिन्न हुई एक सही तीन बटे चार यानि की ऑप्शन दूसरा सही जवाब है मिथ्यधाना दो किसी चड़ी के साथ बराबर भाग करने पर हर एक भाग के लंबाई दो सही तीन बटे साथ इंच मिलती है इस लंबाई का विशम बिन्न में परिवर्थन क्या होगा मिश्रित बिन्न को विशम बिन्न में परिवर्थित करते समय कई बार पूर्ण को अंश के साथ गुणा कर प्राप्थ होने वाला परिणाम अंश के स्थान पर लिखा जाता है इससे छवबटे साथ इंच या गलत जवाब प्राप्थ होता है सही समझ यह है कि किसी भी मिशृत बिन्न को विशम बिन्न में व्यक्त करना होगा तो पहले हम पूर्ण संख्या को हर से गुणा कर अंश में जोडते हैं जैसे यान दो को साथ से गुणा कर इसमें तीन जोडेंगे इससे परिणाम सत्रा प्राप्थ होगा और फिर परिणाम के नीचे हर साथ रखे तो विशमभिन सत्र बटे साथ इंच प्राप्थ होती है यानि की सही जवाब है option दूसरा कई बर विशमभिन प्राप्थ करने के लिए पूर्ण संख्या और अंच स्थान पर लिखी संख्या को एक साथ रख दिया जाता है इस समझ से भी गलर जवाब option तीसरा यानि 23 बटे साथ इंच प्राप्थ होता है मिध्याधाना 3 समीर ने कागस से बने तीन वृत्त लिये और हर एक के आठ भाग किये अगर समीर इन में से 11 भाग लेता है तो उसके द्वारा लिये गए भागों के लिए भिन्नक क्या होगी चुकि समीर कागस से बने हर एक वृत्त के आठ भाग बनाता है इसलिए कई बार यह समझ बन जाती है कि कुल भागों की संख्या 24 है चुकि कुल भागों के संख्या हर के स्थान पर लिखे जाती है इसलिए भिन्नका हर 24 होगा यह समझ बन जाती है इसी प्रकार लिये गए भाग है 11 जो अंश के स्थान पर व्यक्त किये जाते है इस तरह से दिये कथन के लिए भिन्न 11 बटे 24 व्यक्त की जाती है यह गलत समझ है यहां गल्दी हुई है हर के सही अर्थ को समझने की पूर्ण के जितने बराबर भाग किये जाते हैं वह संख्या हर होती है जैसे यहां एक वृत्त के आठ बराबर भाग बनाए है इसलिए आठ यह संख्या हर होगी समीर ने कागस के हर एक वृत्त को आठ बराबर भागों में विभाजित किया है इसलिए हम कह सकते हैं कि यहां एक पूर्ण बनता है आठ भागों से कागस के वृत्त को विभाजित कर इनमें से समीर ने ग्यारह भाग लिए इनमें से आठ भाग व्यवस्तित कर हम एक यह पून का कौंसा भाग है? ये पून का थीन बटे आठ भाग है इस तरह से एक पून और पून का 3 बटेvos 8 भाग लिखकर भिन्न एक सही 3 बटें 8 व्यक्त करते हैं यानि कि आप्शन दूसरा एक सही जवाब है यह एक मिशृत भिन्न है किसी भी मिशुरत बिन्न को विशम बिन्न में व्यक्त करना होगा, तो पहले हम पूर्ण संख्या को हर से गुणा कर अंश में जोडते हैं, जैसे यहां एक को आठ से गुणा कर इसमें तीन जोडेंगे, इससे परिणाम ग्यारह प्राप्त होगा, और फिर परिणाम के नीचे हर आठ रखे तो विशम भिन ग्यारह पटे आठ प्राप्त होती है इस तरह से अब आप समझी गए होंगे कि भिन के रूप में व्यक्त करने के लिए हर के स्थान पर किसी एक पूर्ण के सभी बराबर भागों के संख्या लिखे जाती है और अंश के स्थान पर लिए गए भागों की संख्या यानि कि आप्शन तीसरा भी सही है चोकि आप्शन दूसरा और आप्शन तीसरा दोनों सही है इसलिए हम जवाब देंगे आप्शन चार इस प्रकार आज हमने देखी भिन्न की निम्नलिखित प्रकारों से संबंदित मिध्या धार्णाएं आज हम सीखेंगे भिन्न और पूर्ण संख्या का गुणन और भिन्न का प्रचालक का के रूप में प्रयोग निशा बहुत अच्छी चाई बनाती है वो प्रतेक कप चाई के लिए 2 तिहाई चमत चीनी का उपियोग करती है जरा सोचिए अगर उसे 5 कप चाई बनानी होगी तो उसे कितनी चीनी की जरूरत होगी? सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं ऐसी स्थित्यों में हमें भिन्दों का गुनन करना आवश्यक हो जाता है जैसे यहां एक पूर्ण संख्या और एक भिन्द का गुनन करना है तो आईए सीखे पूर्ण संख्या और भिन्द का गुनन कैसे किया जाता है निशा प्रत्य कप चाय के लिए 2 तिहाई चम्मजचीनी का उप्योग करती है यह एक भिन्न है इसमें अन्च 2 हर 3 से छोटा है ऐसी भिन्न जिसका अन्च हर से छोटा होता है एक उचित भिन यानि proper fraction कहलाती है हमें पता करना है कि प्रते कप चाय के लिए 2 तीहाई चम्मच चीनी के हिसाब से 5 कप चाय के लिए कितनी चीनी लगेगी हम कह सकते है कि 1 कप चाय के लिए 2 बटे 3 चम्मच चीनी लगती है यहां हम देख सकते हैं कि दो तीहाई को पांच बार जोड़ा गया है इसलिए इसे हम गुणन पांच गुणा दो तीहाई के रूप में व्यक्त कर सकते हैं इस तरह से पांच गुना दो तीहाई बराबर दो तीहाई धन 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 दो तीहाई अब यहाँ देखिए इन सभी भिन्नों का हर बराबर है ऐसे भिन जिनका हर बराबर हो समान भिन यानि लाइक फ्रैक्शन कहलाते हैं जरा सोचे अगर भिन्नों का हर बराबर ना हो तो ऐसे भिन्नों को हम क्या कहते हैं? सोचे सोचे सही सोचा ऐसे भिन और समान भिन यानि अनलाइक फ्राक्शन कहलाते हैं यहां हम समान भिन्नों का योग कर रहे हैं समान भिन्नों का योग करने के लिए हम अंशों को जोडते हैं और हर वैसा का वैसा रखते हैं इस प्रकार पांच बार दो तीहाई जोडने पर हमें योग प्राप्त होगा दस तीहाई इसलिए पांच गुना दो तीहाई के गुनन का परिणाम है दस तीहाई जिसका मतलब है कि निशा को 5 कप चाय बनाने के लिए 10 बटे 3 चमच चीनी लगेगी इस प्रकार हम कह सकते हैं कि किसी भी पूर्ण संख्या और भिन्न का गुनन करते समय हम पूर्ण संख्या को अंच से गुना करते हैं और हर वैसा का वैसा रखते हैं यहां भिन्न का अंच 10 हर 3 से बड़ा है ऐसी भिन्न एक विशम भिन्न यानि इंप्रॉपर फ्राक्शन कहलाती है 10 तिहाई में 3 पूर्ण है और 1 तिहाई पूर्ण का भाग है इसलिए 10 तिहाई को हम 3 और 1 तिहाई के रूप में व्यक्त कर सकते हैं ऐसी भिन्न जिसे एक पूर्ण और उचित भिन्न के रूप में व्यक्त किया जाता है एक मिश्रद भिन्न यानि Мिक्स फ्राक्शन कहलाती है जरा सोचिए अगर हमें किसी मिश्रत भिन्न को पूर्ण संख्या से गुणा करना होगा तो यहां हम कैसे करेंगे सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं इसके लिए पहले हम मिश्रत भिन्द को विश्यम भिन्द में परिवर्तित करेंगे और फिर इसके अंश को पूर्ण संख्या से गुणा करेंगे और हर वैसा का वैसा रखेंगे भिन प्रचालक यानि ओपरेटर का के रूप में भी प्रयोग की जाती है आईए इससे समझे यहाँ 6 केले है क्या आप बता सकते हैं इन 6 केलों का दो दिहाई भाग क्या होगा सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं यहाँ पहले हमें 6 केलों के 3 समझे बनाने होंगे और इन में से 2 समझे को लेना होगा इस तरह से हम कह सकते हैं कि 6 केलों का दो दिहाई भाग होता है 4 केले इसी को हम गुणन के रूप में भी व्यक्त करते हैं 6 केलों का दो दिहाई भाग बराबर इसे हल करने का एक तरीका है कि पहले हम अंच 2 को 6 से गुना कर सकते हैं और फिर प्राप्त परिणाम 12 को हर 3 से विभाजित करते हैं इससे परिणाम प्राप्त होता है 4 या इसे हल करने के लिए पहले हम 6 को हर 3 से विभाजित करते हैं फिर इसके परिणाम 2 को अंच 2 से गुणा करते हैं इससे भी परिणाम प्राप्त होता है 4 इस प्रकार भिन्न का प्रयोग प्रचालक का के रूप में होता है आज हम ने सीखा बिन और पूर्ण संख्या का गुणन और बिन का प्रचालक का के रूप में प्रयोग अगले वीडियो में सीखेंगे दो बिन्नों का गुणन आज हम सीखेंगे बिन्नों का गुणन हमने भिन्न और पूर्ण संक्या का गुनन सीखा और भिन्न का प्रचालक का के रूप में प्रयोग सीखा इस आधार पर अब हम सीखेंगे दो भिन्नों का गुनन कैसे किया जाता है मानली जी हमें पता करना है कि चार पंच मांच का एक आधा भाग कितना होगा आईए इसे पता करें यहां भिन्न चार पंच मांच व्यक्त करती है एक पूर्ण के पाँच बराबर भागों में से चार भाग इनका एक आधा भाग पता करने के लिए हम इन चायां के चार भागों के दो समूह बनाएंगे और इन में से एक समूह को लेंगे यह समूह चार पंच मांच के एक आधा भाग को निरूपित करता है अगर हम देखे तो यह भाग पूर्ण के सभी पांच भागों में से दो भागों से बना है जिसे दो पंच मांच से व्यक्त किया जा सकता है इसलिए हम कह सकते हैं कि चार पंच मांच का एक आधा भाग बराबर है दो पंच मांच के हम इसे एक आधा गुना चार पंच मांच के गुनन से भी पता कर सकते हैं जैसे यहां हमने एक वर्ग के पांच भागों में से चार भागों को चायांकित कर भिन्न चार पंचमांश को निरुपित किया है। इसी प्रकार हम एक आधा को इस प्रकार निरुपित करेंगे। अगर हम इन्हें एक के उपर एक रखते हैं, तो दोनों का उभईनिष्ट छायांकित भाग इनके गुणन का परिणाम होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहां कुल दस भाग है, जिन में से चार उभईनिष्ट छायांकित भाग है। इसलिए यह भाग पूर्ण वर्प की चार दशांच भिन्न है। अगर हम इन दस बराबर भागों को पांच बराबर भागों में रुपांतरन करें, तो अब यहां पांच बराबर भागों में से दो उभईनिष्ट छायांकित भाग है। इसलिए हम चार दशांच को दो पंच लिख सकते हैं इस तरह से हम कह सकते हैं कि एक आधा गुणा चार पंच मांच बराबर है दो पंच मांच के या चार पंच मांच का एक आधा भाग बराबर दो पंच मांच है गणित में दो भिन्नों को गुणा करने के लिए हम अंशों और हरों को अलग-अलग गुणा करते हैं और परिणाम को अंशों का गुणनफल बटा हरों का गुणनफल के रूप में व्यप्त करते हैं जैसे 4 पंच मांच गुणा 1 आधा बराबर, 4 गुणा 1 पटे, 5 गुणा 2 बराबर, 4 दशांच बराबर, जिसे हम 2 पंच मांच भी लिख सकते हैं। इसलिए जब भी भिन्न का प्रचालक का के रूप में प्रेयोग हो, तो हमें गुणन की संक्रिया करनी चाहिए। आज हमने सीखा बिन्नों का गुणन। अगले वीडियो में कुछ उधारणों से इसकी समझ और अच्छे से बनाएंगे। देखेंगे बिन्नों के गुणन से संबंदित कुछ उधारण। मीना नौ दशांश मीटर रिबिन का दो तिहाई भाग काट लेती है, तो उसके द्वारा ली गई रिबिन कितनी लंबी है। मीना ने कितनी लंबी रिबिन ली है, यह पता करने के लिए हमें नौ दशांश मीटर का दो तिहाई भाग कितना होगा, यह पता करना होगा। दो तीहाई भाग प्राप्त करना है इसलिए हम इन नो भागों में से तीन बराबर भाग बनाएंगे और इन में से दो भाग लेंगे जैसा कि आप देख सकते हैं मीना ने मीटर के कुल दस भागों में से 6 भाग लिये हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि उसके द्वारा ली गई प्योग से हल करते हैं, जैसे यहाँ नो दशांश मीटर रिबिन का दो तिहाई भाग प्राप्त करने के लिए हम दो तिहाई गुना नो दशांश करेंगे, यहाँ हम अंशो का और हरो का गुनन अलग-अलग कर सकते हैं, लेकिन अगर हम ध्यान से देखे तो तीन से नो को भाजित किया जा सकता है, विभाजन करने पर हमें रिबिन की लंबाई प्राप्त होगी, तीन पंचमांश मीटर अगला उधारण, एक बड़ी बरतन में एक और एक बटे दो लिटर दूद रखा हुआ था, यदि हरीश इसमें से एक चौथाई भाग पीता है, तो बताईए उसने कितना लिटर दूद पिया, हरीश ने एक और एक बटे दो लिटर दूद का एक चौथाई भाग पिया, यह एक चौथाई गुणा एक और एक बटे दो के गुणनफल से पता किया जा सकता है, इसे हल करने के लिए पहले हम मिशृत भिन एक और एक बटे दो को विशम भिन्द के रूप में व्यक्त करेंगे, इसके लिए हम हर दो से पूर्ण एक को गुणा करेंगे और अंश को परिणाम दो में जोडेंगे, इससे हमें विशम भिन्द का अंश प्राप्त होगा तीन, फिर हम हर दो को वैसा का वैसा रखेंगे, इसलिए एक और एक बटे दो की विशम भिन्द होगी तीन बटे दो, अब आईए पता करते हैं, एक चोथाई गुणा, तीन बटे दो का गुणनफल क्या होगा? पिछले वीडियो में हमने सीखा है कि दो भिन्दों का गुणन करने के लिए हम अंशों और हरों को अलग-अलग गुणा करते हैं और परिणाम को अंश का गुणनफल बटा हरों का गुणनफल के रूप में लिखते हैं, इस तरह से यहां हम अंश एक और अंश तीन से गुणा करेंगे, जिससे हमें परिणाम का अंश तीन प्राप्त होगा, फिर हम हर चार को हर दो से गुणा करेंगे, इससे हमें परिणाम का हर प्राप्त होगा आंट, इस प्रकार एक चोथाई गुणा तीन बटे दो बराबर हैं तीन बटे आंट के, इसलिए हम कह सकते हैं कि हरीश ने 3 बटे 8 लिटर दूद पिया। आज हमने देखे बिन्नों के गुणन से सम्मंदित कुछ उधारण। अगले वीडियो में हम देखेंगे बिन्नों के गुणन से सम्मंदित कुछ मित्याधारणाय और कुछ साधारण गलतिया। आज हम देखेंगे बिन्नों के गुणन से सम्मंदित कुछ मित्याधारणाय और कुछ साधारण गलतिया। मित्याधारणा एक, निम्नलिकित में से कौन सा कथन दिये चित्र के चायांकित भाग के गुणन के रूप में निरूपित करता है। कई बार बच्चे भिन्नों के गुणन को कैसे किया जाता है यह रट कर याद कर लेते हैं। वे इसे समझते हुए नहीं चलते। इस कारण दिये चित्र के चायांकित भाग को गुणन के रूप में गलत प्रकार से व्यक्त किया जाता है। जैसे कुछ बच्चे यह सोचते हैं कि प्रत्यक आयत यानि रक्टांगल में चार चायांकित भाग है। दोराया गया है। इसलिए इसे गुणन के रूप में तीन गुणा चार बटे चा के रूप में लिखा जा सकता है। इसलिए सही जवाब है option 2 यहाँ एक और बात समझना जरूरी है अगर हम देखे तो यहाँ 3 पूर्ण का 4 बटे 6 भाग लिया गया है इसलिए हम इसे 4 बटे 6 गुणा 3 इस प्रकार भी व्यक्त कर सकते हैं मित्यधार्णा 2 निशा ने 3 बटे 4 किलोग्राम आलू खरीदे इसमें से उसने 3 बटे 5 भाग की सबजी बनाई पता कीजिए उसने कितने किलोग्राम आलू की सबजी बनाई यहाँ निशा ने 3 बटे 4 किलोग्राम आलू के 3 बटे 5 भाग का प्रयोग सबजी बनाने के लिए किया है उसने कितने किलोग्राम आलू की सबजी बनाई यह पता करने के लिए हमें 3 बटे 4 किलोग्राम का 3 बटे 5 भाग कितना होता है यह पता करना होगा इसके लिए हमें 3 बटे 5 गुना 3 बटे 4 का गुननफल ग्याद करना होगा इसके लिए हम अंशों का गुना करते हैं इससे हमें परिणाम का अंश प्राप्थ होता है 9 इसी प्रकार हम हरों का गुना करते हैं इससे हमें परिणाम का हर प्राप्थ होता है 20 इसलिए सही परिणाम है 9 बटे 20 किलोग्राम यानि कि दिये सवाल का option दो सही जवाब है कुछ बच्चे दिये सवाल को समझ नहीं पाते वे सोचते हैं कि निशाने कितने किलोग्राम आलू की सबजी बनाई यह पता करने के लिए उन्हें 3 बटे 4 से 3 बटे 5 का व्यवकलन करना होगा वे व्यवकलन का परिणाम प्राप्त करते हैं 3 बटे 20 दिये सवाल का यह एक गलत जवाब है इसलिए option एक गलत है अब आईए देखे बिन्नों के गुनन के संदर्ब में की जाने वाली कुछ साधारन गलतिया जब बच्चों को किनी 2 बिन्नों जैसे 2 बटे 3 और 3 बटे 4 का गुननफल पता करने के लिए कहा जाता है तो कुछ बच्चे पहले बिन्न के अंश का दूसरे बिन्न के हर से गुना करते हैं और दूसरे बिन्न के अंश का पहले बिन्न के हर से गुना करते हैं फिर वे इन्हें जोडते हैं यह गलत समझ है सही समझ यह है कि परिणाम का अंश बिन्नों के अंशों का गुननफल होता है और परिणाम का हर बिन्नों के हरों का गुननफल होता है इसलिए सही जवाब है 6 बटे 12 जिसे 1 बटे 2 इस सरलतम रूप यानि simplest form में भी व्यक्त किया जा सकता है कुछ बच्चे भिन्न का प्रचालक यानि operator का के रूप में प्रयोग गलत प्रकार से करते हैं जैसे अगर उन्हें पूछा जाए कि 6 का 2 बटे 3 क्या होगा तो वे 6 में से 2 बटे 3 को घटाने के कोशिश करते हैं यह एक गलत समझ है यह समझना जरूरी है कि जब अबी हम प्रचालक का का प्रयोग करते हैं तो इसका अर्थ होता है हमें गुणन करना होगा जैसे यहां 2 बटे 3 गुणा 6 करना होगा जिसका परिणाम होगा 4 अगर गुणन में 2 बिन्नों का हर बराबर ना हो तो कुछ बच्चे इनका हर बराबर करने की भी कोशिश करते हैं यह भी एक गलत समझ है दो बिन्नों का गुणन करने के लिए अंशों का गुणन और हरों का गुणन अलग-अलग किया जाता है और परिणाम के अंश और हर क के स्थान पर लिखा जाता है आज हम न देखी बिन्नों के गुणन से संबंदित कुछ मित्याधार नाए और कुछ साधारन गलतिया आज हम सीखेंगे बिन्नों का विभाजन मान लिजिए आपके पास 6 चॉकलेट है अगर आपको इन में से 2 चॉकलेट का एक समूह बनाना हो तो आप कितने समूह बना पाएंगे सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं अगर दो चॉकलेट का एक समूह बनाना हो तो 6 चॉकलेट में से 6 विभाजन दो समूह बनाए जा सकते हैं याने कि 3 समूह बनाए जा सकते हैं जड़ा सोचिए अगर आपको इतने ही चॉकलेट में से आधी चॉकलेट का एक समूह बनाना हो तो आप कितने समूह बना पाएंगे? यहाँ पता करने के लिए आपको एक बटे दो से छो को विभाजित करना होगा यहाँ हमें पूर्ण संख्या को भिन्न से विभाजित करना है जैसा कि आप देख सकते हैं एक बटे दो चॉकलेट का समूह बनाने के लिए हमें प्रतिक चॉकलेट के दो बराबर भाग करने होंगे इसलिए 6 चॉकलेट के दो बराबर भाग बनाने पर हमें 6 गुना 2 भाग यानि की 12 भाग प्राप्त होंगे हम कह सकते हैं कि 6 विभाजित 1 बटे 2 बराबर 6 गुना 2 बराबर 12 यहां 2 और 1 बटे 2 एक दूसरे के व्युत्क्रम यानि रेसिप्रोकल है किनी भी दो संख्याओं का गुनान फर एक हो तो ऐसी संख्याओं एक दूसरे की व्युत्क्रम होती है इसी प्रकार 5 और 1 बटे 5 भी व्युत्क्रम है क्या आप बता सकते हैं कि 4 बटे 7 और 7 बटे 4 व्युत्क्रम है या नहीं सोचे सोचे सही सोचा आपने इनका गुणनफल एक है इसलिए ये भी एक दूसरे के व्यूतक्रम है व्यूतक्रम की समझ से हम भिन्नों का विभाजन आसानी से कर सकते हैं इस तरह से एक पूर्ण संख्या को भिन्न से विभाजित करते समय हम पूर्ण संख्या को वैसा का वैसा लिखते हैं और इसे दूसरी संख्या के व्यूत क्रम से गुणा करते हैं तो आईए बिन्नो के विभाजन से संबंदित कुछ और स्तितिया देखें मान लीजिए इस बोतल में 3 बटे 4 लिटर जूस है अगर इसे 6 बच्चों में बराबर रूप से बाटना हो तो प्रत्रेक बच्चे को कितना जूस मिलेगा इससे पता करने के लिए हमें 3 बटे 4 को 6 से विभाजित करना होगा यहां हम एक बिन्नो को पूर्ण संख्या से विभाजित कर रहे हैं आईए इसका परिणाम ज्याद करें मान लीजे इस पत्टी को हम एक पूर्ण मानते हैं बोतल में 3 बटे 4 लिटर जूस है इसे निरूपत करने के लिए हम पत्टी के 4 बराबर भाग बनाएंगे संख्या रेखा पर पहला भाग व्यक्त किया जाएगा एक बटे 4 से दूसरा भाग व्यक्त किया जाएगा दो बटे 4 से तीसरा भाग व्यक्त किया जाएगा तीन बटे 4 से और चौता भाग व्यक्त किया जाएगा चार बटे 4 से याने की एक से इन चार भागों में से तीन भाग लिए गए हैं इसलिए हम तीन भागों को चायंकित करेंगे ये तीन चायंकित भाग व्यक्त करते हैं बिन तीन बटे चार चूंकि तीन बटे चार लिटर जूस छ बच्चों में बराबर रूप से बाटा जाना है इसलिए हमें चायंकित भाग के छ बराबर भाग बनाने होंगे सोचिए यह हम कैसे करेंगे चलिए हम बताते हैं इसके लिए हमें प्रत्यक भाग को दो बराबर भागों में विभाजित करना होगा जिससे कि छायंकित भाग के कुल 6 भाग बन जाए अब यहां कुल 8 भाग है आईए इन्हें संख्यारेखा पर व्यक्त करें जैसा कि आप देख सकते हैं चायंकित भाग को 6 बराबर भागों में बाटने पर प्रत्यक भाग 1 बटे 8 है इसलिए प्रत्यक बच्चे को 1 बटे 8 लिटर जूस प्राप्त होगा इसलिए 3 बटे 4 विभाजित 6 बराबर 1 बटे 8 है गनित में 3 बटे 4 विभाजित 5 को हल करने के लिए हम पहली संक्या 3 बटे 4 को वैसा का वैसा लिखते हैं फिर इसे दूसरी संक्या 6 के व्यूत्रम 1 बटे 6 से गुणा करते हैं इससे हमें परिणाम प्राप्त होता है 1 बटे 8 3 बटे 4 विभाजित 6 बराबर 3 बटे 4 गुणा 1 बटे 6 बराबर 1 बटे 8 है इसलिए प्रतिक बच्चे को 1 बटे 8 लिटर चूस मिलेगा इसलिए ध्यान रखेगी एक संख्या से विभाजन का अर्थ है उसके व्युत्क्रम से गुणन अब मान लीजिए अगर हमार पास 2,5 मिटर यानि कि 2 और 1 बटे 2 मिटर लंबे रिबन है और हमें इसमें से 3 चौथाई मिटर यानि कि 3 बटे 4 मिटर लंबे भाग बनाने हो तो हम कितने भाग बना पाएंगे? सोचे सोचे सही सोचा यहां भी हमें 2 और 1 बटे 2 मिटर लंबाई को 3 बटे 4 मिटर लंबाई से विभाजित करना होगा लेकिन यहां हम देखते हैं कि 2 और 1 बटे 2 एक मिश्रत भिन्न है भिन्नों के विभाजन में पहले हम मिश्रित भिन्नों को विशम भिन्नों में परिवर्थित करते हैं जैसे यहां हम दो और एक बटे दो को पांच बटे दो लिखेंगे तो अब विभाजन बन जाएगा पांच बटे दो विभाजन तीन बटे चार तो बताईए इसे हम कैसे हल करेंगे सोचिए सोचिए सही सोचा हम पहली भिन्न को वैसा का वैसा रखेंगे फिर विभाजन का चिन्न बदल कर गुणन का चिन्न लिखेंगे और फिर दूसरे भिन्न का व्युत क्रम लेंगे याने कि 5 बटे 2 विभाज़ 3 बटे 4 बड़ाबर 5 बटे 2 गुञा 4 बटे 3 बड़ाबर 10 बटे 3 याने कि हम 2.5 मीटर, लंबे रिबिन से 3 चोथाई भाग बना पाएंगे हम कह सकते हैं कि बिन्दो के विभाजन में भी हम पहली बिन्दो को वैसा का वैसा लिखते हैं और फिर इसे दूसरी संख्या के व्यूत्क्रम से गुणा करते हैं तो आज हमने सीखा बिन्नो का विभाजन अगली वीडियो में कुछ उधारणों से इसे और अच्छे से जानेंगे आज हम देखेंगे बिन्नो के विभाजन से संबंदित कुछ उधारण अगर साद बटे दस भाग के चौदा बराबर भाग बनाने हो तो प्रतिक भाग का माप कितना होगा आईए इसे हल करें हमें साद बटे दस के चौदा भाग बनाकर प्रतिक भाग का माप कितना है यह पता करना है तो आईए पहले एक पट्टी के 10 बराबर भाग बनाकर इन में से 7 भाग 6 अंकित करें 6 अंकित भाग 27 बटे 10 को निरूपित करता है जरा सोचे अब हम 6 अंकित भाग के 14 बराबर भाग कैसे बनाएंगे सोचे सोचे चलिए हम बताते हैं अगर हम प्रत्यक भाग के 2 बराबर भाग बनाएं तो 7 बटे 10 चाय अंकित भाग के कुल 14 बराबर भाग बन जाएंगे जैसे कि आप देख सकते हैं यहां एक भाग पूर्ण पट्टी के सभी 20 भागों में से 1 है जिसे हम भिन 1 बटे 20 से निरूपित करते हैं तो प्रत्यक भाग का माप होगा 1 बटे 20 आईए इसे गणित में हल करें यहां प्रत्यक भाग का माप पता करने के लिए हमें 7 बटे 10 को 14 से विभाजित करना होगा इसे हल करने के लिए हम पहली भेंदो को वैसा का वैसा रखेंगे और दूसरी संख्या के विक्तक्रम यानि रेसिप्रोकल से गुणा करेंगे यहां 14 का विक्तक्रम है 1 बटे 14 इसलिए 7 बटे 10 भाग के 14 भाग बनाने हो तो प्रत्यक भाग का माप होगा 1 बटे 20 अगला उधारण डॉक्टर ने निशा को 12 गोलिया दी है और उसे प्रत्यक दिन 1 गोली का 3 बटे 4 भाग लेने के लिए कहा है पता कीजिए निशा सभी गोलिया कितने दिनों में समाप्त कर पाएगी डॉक्टर ने निशा को 12 गोलिया दी है मान लीजिए यहां प्रत्यक वृत एक गोली है निशा प्रत्य एक दिन गोली का तीन बटे चार भाग सेवन करती है पहले दिन गोली का तीन बटे चार भाग सेवन करने पर एक बटे चार भाग बच जाएगा इसी तरह दूसरे और तीसरे दिन भी गोली का 3 बटे 4 भाग सेवन करने पर 1 बटे 4 भाग बच जाएगा अगर हम बच्चे भागों को जोड़े तो हमें गोली का 3 बटे 4 भाग प्राप्त होगा जिससे निशा 4 दिन ले सकती है इस तरह से निशा 3 गोलिया 4 दिनों में ले पाएगी इसी के साथ हम कह सकते हैं कि निशा 3 गुना 4 गोलिया 4 गुना 4 दिनों में ले पाएगी याने कि 12 गोलिया 16 दिनों में ले पाएगी इसलिए दिये सवाल का जवाब है 16 दिन आईए इसे गणित में हल करे निशा एक दिन में गोली का 3 बटे 4 भाग लेती है डॉक्टर ने निशा को 12 गोलिए दी है निशा सभी गोलिय कितने दिनों मैं समाप कर पाएगी यह पता करने के लिए हमें 12 को 3 बटे 4 से विभाजत करना होगा विभाजन को हल करने के लिए हम पहली संख्या को वैसा का वैसा रखेंगे और इसे दूसरी संख्या के व्युक्तक्रम यानि रसीप्रोकल से गुणा करेंगे यहां 3 बटे 4 का व्युक्तक्रम है 4 बटे 3 इसे ही हम इस प्रकार भी हल कर सकते हैं इसलिए निशा 16 दिनों में सभी गोलिया समाप्त कर पाएगी अगला उधारन एक प्लमबर 7 और 1 बटे 2 मीटर लंबाई वाला पाइप लाता है उसे 1 और 1 बटे 2 मीटर लंबाई के हिस्से की जरूरत है पता कीजिए उसे 7 और 1 बटे 2 मीटर लंबाई वाले पाइप से 1 और 1 बटे 2 मीटर लंबाई के कितने हिस्से प्राप्त होंगे उधारण से पता चलता है कि प्लंबर द्वारा लाए हुए पाइप की कुल लंबाई 7 और 1 बटे 2 मीटर है अगर उसे इस पाइप में से एक और एक बटे दो मीटर लंबाई के भाग बनाने हो तो उसे साथ और एक बटे दो विभाजन एक और एक बटे दो हिससे प्राप्त होंगे आईए इस विभाजन का परिणाम ग्यात करें क्या आप बता सकते हैं यह विभाजन कैसे हल किया जा सकेगा सोचे सोचे चलिए हम बताते हैं अगर विभाजन में मिश्रत भिन्न हो तो पहले हम इसे विशम भिन्न में परिवर्दित करते हैं यहां साथ और एक बते दो की विशम भिन्न होगी पंद्रह बते दो और एक और एक बते दो की विशम भिन्न होगी तीन बते दो यानि कि साथ और एक बते दो विभाजत एक और एक बते दो बराबर हैं पंद्रह बते दो विभाजत तीन बते दो के इसे हल करने के लिए हम पहली संख्या को वैसा का वैसा रखेंगे और इसे दूसरी संख्या के व्युक्तक्राम यानि रेसिप्रोकल से गुणा करेंगे यहां तीन बटे दो का व्युक्तक्राम है दो बटे तीन इसे हल करने के लिए हम अंशों का गुनन करेंगे जिससे हमें परिणाम का अंश प्राप्त होगा 30 और फिर हम हरों का गुना करेंगे जिससे हमें परिणाम का हर प्राप्त होगा 6 फिर हम इसे सरलतम रूप में लाएंगे यहां अंश और हर को 6 से विभाजित करने पर हमें सरलतम रूप प्राप्त होगा 5 पटे 1 याने की 5 तो हम कह सकते हैं कि प्लंबर को कुल 5 भाग प्राप्त होंगे आज हमने देखे बिन्नो के विभाजन से संबंधित कुछ उधारन अगले वीडियो में हम देखेंगे बिन्नो के विभाजन से संबंधित कुछ मिथ्याधारन आए और कुछ साधारन गलतिया अगले वीडियो में हम देखेंगे बिन्नो के विभाजन से संबंधित कुछ मिथ्याधारन आए और कुछ साधारन गलतिया मिथ्य धार्णा एक मा ने बच्चों से पूछा चार को आधा से विभाजित करने पर परिणाम क्या आएगा अनुराग ने इसका जवाब दिया दो और राशी ने इसका जवाब दिया आठ तो दोनों में से किसने सही जवाब दिया कई बार बच्ची यह समझते हैं कि आधे से भाग देना मतलब संख्या का आधा करना है इस मिथ्य धार्णा के कारण अनुराग ने चार विभाजित आधा का परिणाम दो बताया यह एक गलत समझ है इसलिए उप्शन एक गलत है सही समझ यह है कि चार को आधे से भाग देना मतलब चार को आधे के व्युक्तक्रम यानि रेसिप्रोकल दो से गुना करना है जिसका परिणाम है आट यानि कि राशी के समझ सही है यानि कि सही जवाब है ओप्शन दो कई बार बच्चे सही परिणाम आट पता कर लेते हैं लेकिन वे इसे गलत मानते हैं क्योंकि वे समझते हैं कि विभाजन का परिणाम कभी बड़ी संख्या नहीं आ सकती यह भी एक गलत समझ है ध्यान रहे विभाजन का परिणाम विभाजन की जाने वाले संख्याओं से बड़ा आ सकता है मिथ्यधार्णा 2 तो अगर एक बटे 21 मीटर कपड़े के साथ बराबर भाग बनाय जाए तो प्रत्यक भाग की लंबाई क्या होगी? प्रतिक भाग की लंबाई पता करने के लिए कुल लंबाई को भागों की संख्या से विभाजित करना होगा याने की एक बटे 21 को साथ से विभाजित करना होगा कई बार बच्ची एक भिन्द को पूर्ण संख्या से भाग देते समय हर को विभाजित करते हैं जैसे यहाँ एक बटे 21 को साथ से विभाजित करते समय परिणाम प्राप्त किया जाता है एक बटे 3 यहाँ गलत जवाब है इसलिए option एक गलत है सही समझ यह है कि हम पहली संख्या को वैसा का वैसा रखते हैं और दूसरी संख्या के व्युक्तक्राम से उसे गुणा करते हैं यानि कि एक बटे 21 विभाजित 7 बराबर एक बटे 21 गुणा एक बटे 7 बराबर एक बटे 147 इसलिए सही जवाब है option 2 अब आईए देखे कुछ साधारण गलतिया मान लीजिए 5 बटे 6 विभाजित 7 बटे 8 का परिणाम पता करना है तो कुछ बच्चे यह रट लेते हैं कि विभाजन का परिणाम ग्याद करने के लिए विभाजन के चिन्न को गुणन के चिन्न से बदलते हैं फिर दूसरी संख्या का अंश और हर उल्टा करके लिखते हैं कभी कभी वे विभाजन का चिन्न गुणन से तो बदलते हैं लेकिन दूसरी संख्या का व्यूत क्रम लेना भूल जाते हैं और संख्याओं का जैसे हैं वैसे गुणन करते हैं इस तरह से अंशों का गुणन कर परिणाम का अंश 35 पता किया जाता है। इसी प्रकार हरों का गुणा करके परिणाम का हर 48 पता किया जाता है। इससे उन्हें गलत जवाब 35 बटे 48 प्राप्त होता है। कुछ बच्चे दूसरी संख्या का व्युक्त क्रम लेने के स्थान पर पहली संख्या का व्युक्त क्रम लेते हैं। इस प्रकार से वे गलत परिणाम 42 बटे 40 प्राप्त करते हैं। यह समझना जरूरी है कि हम पहली संख्या नहीं बदल सकते। सही समझ यह है कि दो भिन्नों का विभाजन करते समय हम पहली संख्या को वैसा का वैसा रखते हैं और दूसरी संख्या के व्यूत क्रम से उसे गुणा करते हैं आज हमने देखी भिन्नों के विभाजन से संबंदित कुछ मित्याधारनाय और कुछ साधारन गलतिया आज हम सीखेंगे दशमलव संख्या और पूर्ण संख्या का गुणन दिये चित्र को देखकर क्या आप बता सकते हैं यहां कुल कितना जूस है? सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं यहां दो पूर्ण गिलास और एक आधा गिलास जूस से भरा है याने कि यहां कुल दो और एक बटे दो गिलास जूस है जिसे हम पाँच बटे दो से व्यक्त कर सकते हैं अगर हम अंश पांच और हर दो दोनों को पाच से गुणा करें, तो हमें ऐसी भिन प्राप्त होगी, जिसका हर दस है. किसी भिन का हर दस, सो, हजार जैसे संख्या होगी, तो इसे हम दशमलव रूप में लिख सकते हैं, जिसमें दशमलव बिन्दू के बाई और पूर्ण संख्या और दशमलव बिन्दू के दाई और पूर्ण का भाग व्यक्त किया जाता है. दशमलव बिंदू के साथ व्यक्त की गई संख्या, एक दशमलव संख्या कहलाती है पिछली कक्षा में हमने दशमलव संख्याओं का योग और व्यवकलन सीखा अब हम सीखेंगे इनका गुणन मानलीचिये एक गिलास में 0.2 लिटर जूस भरा जा सकता है यदि हमें पता करना हो कि 4 गिलास में कितना लिटर जूस भरा जा सकता है तो इसे पता करने के लिए हमें 0.2 और 4 का गुणन करना होगा तो आईए 4 गुणा 0.2 का परिणाम ग्याद करे दशमलव संख्या 0.2 को हम भिन्न के रूप में 2 बटे 10 लिख सकते हैं याने कि अगर हम एक वर्क को इकाई मानेंगे तो इस वर्क के 10 बराबर भागों में से 2 भाग 2 बटे 10 हैं चुकि 0.2 यानि 2 बटे 10 को 4 बार दोराया गया है इसलिए हम इन 2 भागों को 4 बार दोराएंगे इससे हमें 10 में से कुल 8 चाय अंकित भाग प्राब्त होंगे यानि कि कुल चाय अंकित भाग होगा 8 बटे 10 इससे हम दशमलव रूप में व्यक्त करते हैं 0.8 से इसलिए हम कहते हैं कि 4 गुना 0.2 बराबर 0.8 है यानि कि 4 गिलास में कुल 0.8 लिटर जूस भरा जा सकता है दशमलव संख्याओं का गुनन इनने भिन्नों के रूप में व्यक्त करके भी किया जा सकता है जैसे 4 गुना 0.2 का गुनन करने के लिए हम 0.2 को 2 बटे 10 के रूप में व्यक्त करेंगे फिर हम पूर्ण संख्या 4 और भिन्न के अंश 2 का गुनन कर परिणाम का अंश प्राप्त कर लेंगे 8 और हर वैसा का वैसा रखेंगे इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा 8 बटे 10 जिसे हम 0.8 के रूप में व्यक्त करते हैं बिन्नों के गुनन की एक और आकरशक विदी है इस विदी में हम गुना की जाने वाली संख्याओं को एक के नीचे एक लिखते हैं फिर हम दशनलव बिन्न को नजर अंदास कर इनका पूर्ण संख्याओं के भाति गुनन करते हैं यहां परिणाम प्राप्त करने के बाद हम गुना की जाने वाली संख्याओं में दशनलव बिन्दू के बाद कुल कितने अंख है यहां पता करते हैं जैसे यहां हम देखते हैं कि शार एक कूर्ण संख्या है इसलिए इसमें दशनलव बिंदू के बाद कोई अंक नहीं होगा और 0.2 में दशनलव बिंदू के बाद एक अंक है इस तरह से दोनों संख्याओं में कुल एक अंक दशनलव बिंदू के बाद है इसलिए हम परिणाम में दाई ओर से एक अंक गिनकर इसके पहले दशनलव बिंदु रखते हैं चुकि यहाँ एक ही अंक है इसलिए हम इसके पहले दशनलव बिंदु रखेंगे चुकि दशनलव बिंदु के पहले पूर्ण संख्या नहीं है इसलिए हम दशनलव बिंदू के पहले 0 रखते हैं इस तरह से हमें 4 गुना 0 दशनलव 2 का परिणाम प्राप्त होगा 0 दशनलव 8 इसी तरह क्या आप 2 दशनलव 005 गुना 6 का परिणाम प्राप्त कर सकते हैं विडियो रोक कर प्रयास कीजिए चलिए इसे हल करें फिर हम देखते हैं कि गुनन की जानने वाली संख्याओं में दशनलव बिंदू के बाद 3 धन 0 बराबर 3 अंक है इसलिए हम परिणाम में दाय से 3 अंकों के पहले दशनलव बिंदू रखेंगे इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा 12.03 या इसे ही हम 12.03 लिख सकते हैं क्योंकि दशनलव बिंदू के अंतिम 0 तर अंक के बाद 0 लगाने से या हटाने से संख्या के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता जब हम बिंदू को 10, 100, 1000 जैसी संख्याओं से गुणा करते हैं तो हमें एक प्रतिरूप देखने मिलता है आईए इससे समझे जैसे मान ले हमें 2.03, 5, 7, 8 को 10 से गुणन करना हो तो इससे हमें परिणाम प्राप्थ होगा 23.578 यहां अगर हम देखे तो गुणन की जाने वाली संख्या 2.3578 और परिणाम के अंक तो वैसे के वैसे हैं लेकिन दशमलव बिंदू एक स्थान से दाई और सरक गया है इसी तरह अगर हम 2.3578 को 100 से गुणा करेंगे तो यहां भी हमें परिणाम में गुणन की जाने वाली संख्या 2.3578 के ही अंक मिलेंगे लेकिन अब की बार दशमलव बिंदू दो स्थान दाई और सरक गया है क्या अब आप 2.3578 गुणा 1000 का परिणाम बिना गुणन की ग्याद कर सकते हैं सोचिए सोचिए बिल्कुल सही यहां भी संख्या के अंक वैसे के वैसे रखेंगे लेकिन दशमलव बिंदू तीन स्थान से दाई और सरक जाएगा इससे आपको क्या बता चलता है चलिए हम बताते हैं जब किसी दशमलव संख्या को 10 या 10 से गुणत जैसे 100, 1000, 10,000 से गुणा किया जाता है तो परिणाम और दशमलव संख्या के अंक समान होते है लेकिन दशमलव बिंदू उतने स्थान दाई और सरक ता है जितने एक पर शून्य होते है इससे अब आप जान गए होंगे कि पूर्ण संख्या और दशमलव संख्या का गुणन कैसे किया जाता है तो आज हमने सीखा दशमलव संख्या और पूर्ण संख्या का गुणन अगली वीडियो में देखेंगे दो दशमलव संख्याओं का गुणन आज हम सीखेंगे दशमलव संख्याओं का गुणन पिछले वीडियो में हमने सीखा दशनलव संख्या और पूर्ण संख्या का गुणन अब आईए सीखें दो दशनलव संख्याओं का गुणन कैसे किया जाए मानलीजिये हमें 0.2 गुणा 0.2 का गुणन फल प्राप्त करना है क्या इसका परिणाम 0.4 होगा? सोचिये सोचिये चलिए हम बताते हैं पहली संख्या 0.2 है जिसे भिन्न के रूप में 2 पटे 10 लिखा जा सकता है इसे निरूपत करने के लिए हम एक वर्ग को एकाई मान कर इसके शैतिज रूप से यानि horizontally 10 बराबर भागों में बाटेंगे और इन मेंसे दो भागों को चायंकित करेंगे इसी तरह दूसरी संख्या है 0.2 यानि की 2 पटे 10 इसे निरूपत करने के लिए हम एक और वर्ग लेंगे इसे उर्धोधर रूप से यानि vertically 10 बराबर भागों में बाटेंगे और इन मेंसे दो भागों को चायंकित करेंगे इस तरह से 0.2 गुणा 0.2 को ही हम 2 बटे 10 गुणा 2 बटे 10 इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं 2 बटे 10 गुणा 2 बटे 10 का परिणाम प्राप्त करने के लिए हम दोनों वर्गों को एक दूसरे पर व्यवस्थित करेंगे इससे हमें कुल 100 बराबर भाग प्राप्त होंगे 2 बटे 10 गुणा 2 बटे 10 का परिणाम दोनों वर्गों का उभईनिष्ट भाग होगा क्या आप बता सकते हैं यहाँ दोनों वर्गों का उभईनिष्ट भाग क्या होगा सोचिए सोचिए बिल्कुल सही यहाँ दोनों वर्गों में 100 में से 4 भाग उभईनिष्ट है जिसे हम भिन्न के रूप में 4 बटे 100 और दशनलव रूप में 0.004 इस प्रकार व्यक्त करते हैं क्योंकि व्यक्त किये चित्र में प्रते एक छोटा वर्ग कुल वर्ग का 1 बटे 100 भाग है यानि 0.01 है चुकि यहाँ 100 में से 4 छोटे वर्ग उभईनिष्ट है इसलिए हम कह सकते हैं कि कुल वर्ग का 4 बटे 100 भाग यानि 0.04 भाग उभईनिष्ट है इसलिए हम कह सकते हैं कि 0.02 गुणा 0.02 बराबर है 0.04 के अब आप जान गए होंगे कि 0.02 गुणा 0.02 पराबर 0.04 नहीं है बलकि 0.04 होता है इस तरह से हमें 2 दशनलव संख्याओं का गुणन करने की एक विदी प्राप्त होती है जिसमें हम दशनलव संख्याओं को बिन्द के रूप में व्यक्त करते हैं फिर इनका गुणन करते हैं और फिर से प्राप्त परिणाम को दशनलव रूप में व्यक्त करते हैं यानि कि 0.02 गुणा 0.02 बराबर 0.04 दो दशनलव संख्याओं का गुणन पूर्ण संख्याओं के गुणन के तरह ही किया जा सकता है इसमें हम दोनों दशनलव संख्याओं को एक के नीचे एक रखेंगे फिर हम दशमलव बिंदू को नजर अंदास कर इनका पूर्ण संख्याओं के भाती गुणन करेंगे इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा चार फिर हम देखेंगे कि गुणन की जाने वाली संख्याओं में दशमलव बिंदू के बाद कुल एक धन एक बराबर दो अंख है इसलिए हमें परिणाम में दाय से दो अंखों के पहले दशमलव बिंदू रखना होगा क्या आप बता सकते हैं यहां हम दशमलव बिंदू कहां रखेंगे सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं चुकि हमें दाय से दो अंख पहले दशमलव बिंदू रखना है लेकिन चार के बाई और कोई अंख नहीं है इसलिए हम इस स्थान पर स्थान धारक शून्य का प्रयोग करेंगे फिर हम इस शून्य के बाई और दशमलव बिंदू रखेंगे चुकि हम पूर्ण संख्या नहीं है इसलिए हम दशमलव बिंदू के बाई और शून्य रखेंगे इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा 0.004 प्रयास कीजिए 0.25 गुणा 0.3 का परिणाम क्या होगा? तो आज हमने सीखा दशनलव संख्याओ का गुणन अगली वीडियो में कुछ उधारणों से इसे और अच्छे से जानेंगे आज हम देखेंगे दशनलव संख्याओ के गुणन के उधारण हरीश ने दुकानदार से 100 चौकलेट खरीदी यदि चौकलेट का मूल्य 2.50 रुपए हो तो उसे दुकानदार को कितनी धनराशी अदा करनी होगी? चौकि हरीश ने 100 चौकलेट खरीदी है और प्रतेक चौकलेट 2.50 रुपए की है इसलिए कुल धनराशी पता करने के लिए हमें चौकलेट की संख्या और प्रतेक चौकलेट का मूल्य इनका गुणन करना होगा यानि की 100 और 2.50 का गुणन करना होगा तो आईए 100 गुणा 2.50 का गुणन फल ग्यात करें क्या आप बता सकते हैं यह गुणन हम कैसे करेंगे सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं यहाँ 2.50 में 0 एक स्थानधारक यानि प्लेस होल्डर है चुकि यह संख्या के अंत में है इसलिए हम इसे निकाल सकते हैं शुन्य को निकालने पर गुणन बन जाएगा 100 गुणा 2.5 अब हमें इसका गुणन फल प्राप्त करना है 2.5 का गुणन में परिवर्तन होगा 25 बटे 10 इसलिए हम गुणन को 100 गुणा 25 बटे 10 के रूप में लिख सकते हैं यहां एक भिन्द को एक पूर्ण संख्या से गुणा किया जा रहा है इसका गुणन फल प्राप्त करने के लिए हम पूर्ण संख्या और भिन्द के अंश का गुणा करेंगे और हर से विभाजत करेंगे जिससे हमें परिणाम प्राप्त होगा 250 अगर हम 100 गुणा 2.50 बराबर 250 को ध्यान से देखे तो यह पता चलता है कि परिणाम और दशमलव संख्या के अंग समान है लेकिन दशमलव बिन्दू दो स्थान दाई और सरक गया है इस तरह से हम कह सकते हैं कि अगर किसी दशमलव संख्या को 100 से गुणा करना हो तो दशमलव बिन्दू को दो स्थान दाई और सरकाने पर हमें परिणाम प्राप्त होगा यानि कि हरिश्ण दुकानदार को 250 रुपे अदा करने होंगे अगला उधारन यदि पैट्रोल का दाम 99.06 रुपे प्रती लिटर है तो 3.4 लिटर पैट्रोल के लिए कितना मूल्य चुकाना होगा चुकि पैट्रोल का दाम 89.06 रुपे प्रती लिटर है और हमें 3. 94.6 रुपे को 3.04 से गुना करेंगे चुकि गुनन क्रम विनिमेय है यानि किसी भी क्रम में किया जा सकता है इसलिए हम इस गुनन को 89.06 रुपय गुणा 3.04 भी लिख सकते हैं ऐसा करने से परिणाम प्राप्त करना अधिक आसान बन जाएगा गुननफल प्राप्त करने के लिए पहले हम 89.06 और 3.04 के दशमलव बिंदु को नजर अंदास कर इनका पूर्ण संख्याओं के भाती गुना करेंगे यानि कि हम 7906 गुना 34 का गुननफल ग्याद करेंगे यह गुननफल निम्न प्रकार से किया जा सकता है जिसका परिणाम आएगा 268804 अब हम देखते हैं कि 89.06 और 3.04 में दशमलव बिंदु के दाई और कुल 2 धन 1 बराबर 3 अंग है इसलिए हम परिणाम में दाई से 3 अंग छोड़कर दशमलव बिंदु रखेंगे इससे हमें सही परिणाम प्राप्त होगा 268.804 इसलिए 89.06 रुपए गुना 3.4 बराबर है 268.804 रुपए याने कि 3.4 लिटर पेट्रोल के लिए 268.804 रुपए मूल्य चुकाना होगा अगला उधारण 0.004 गुना 0.007 का परिणाम ग्याद कीजिए आईए इसे भिंद के रूप में परिवर्तित कर हल करे 0.004 बराबर 4 बटे 100 और 0.007 बराबर 7 बटे 100 0.004 गुना 0.007 बराबर 4 बटे 100 गुना 7 बटे 100 बराबर 4 गुना 7 बटे 100 गुना 100 बराबर 28 बटे 10,000 जरा सोचिए अब हम दशमलब बिंदु कहां व्यक्त करेंगे? सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं यहां 10,000 में एक के बाद कुल 4 अंक है इसलिए हम अंश में दाय से बाय 4 स्थानों के पहले दशमलब बिंदु रखेंगे चुकि यहां 2 स्थान खाली है इसलिए इनके स्थान पर स्थान धारक शून्य रखेंगे इसी तरह एक का स्थान भी खाली है इसलिए इस स्थान पर भी शून्य रखेंगे तो आज हमने देखे दशमलब संख्याओं के गुणन के उधारण अगले वीडियो में इन से संबंदित कुछ मिथ्याधार्णाओं को दूर करेंगे दूर करेंगे हम देखेंगे दशमलब संख्याओं के गुणन से संबंदित मिथ्याधार्णाएं और साधारण गलती मिथ्याधार्णा एक दूदवाले ने 55.5 रुपए प्रति लीटर के दरसे 11.5 लीटर दूद बेचा पता कीजिए दूदवाले को कितनी धनराशी प्राप्थ हुगी दूदवाले ने 55.5 रुपए प्रति लीटर के दरसे 11.5 लीटर दूद बेचा उसे कितनी धनराशी प्राप्थ हुगी यह पता करने के लिए हमें 11.5 गुणा 55.5 रुपए का परिणाम ग्याद करना होगा परिणाम ग्याद करने के लिए पहले हम इनका दशमलव बिंदू नजरंदास कर गुणा करेंगे इससे हमें परिणाम प्राप्थ होगा 63,825 फिर हम देखते हैं कि 11.5 में दशमलव बिंदू के दाई और एक अंख है और 55.5 में दशमलव बिंदू के दाई और एक अंख है यानि कि गुणा की जाने वाली संख्याओं में दशमलव बिंदू के दाई और कुल दो अंक है इसलिए हम परिणाम में सबसे दाई तरफ से दो अंक छोड़कर दशमलव बिंदू व्यक्त करेंगे इससे हमें सही परिणाम प्राप्त होगा 638.25 यानि कि आप्शिन एक सही है कुछ बच्चे दशमलव बिंदू को रखते समय दाई से अंक ना गिनकर बाई से गिनते हैं इससे उन्हें परिणाम प्राप्त होता है 638.25 जो की 11.5 गुणा 55.5 उर्पय का गलत हल है इसलिए ओप्शिन दो गलत जवाब है कुछ बच्चे यह समझते हैं कि दशमलव संख्या के गुणन को हल करने के लिए गुणा की जाने वाली संख्याओं के पूर्ण भागों का और पूर्ण से कम भागों का गुणा अलग-अलग किया जा सकता है जैसे 11.5 गुणा 55.5 रुपय को हल करने के लिए ग्यारा और पच्चपन का गुणा किया जा सकता है और 0.5 और 0.5 का गुणा किया जा सकता है पूर्ण भागों के गुणन का परिणाम प्राप्त होगा 565 और पूर्ण से कम भागों का गुणन फल प्राप्त होगा 0.25 फिर दोनों को जोड दिया जाता है और परिणाम प्राप्त किया जाता है 565.25 यह भी एक गलत धार्णा है इससे option 3 यह गलत जवाब दिया जाता है ध्यान रहे इस प्रकार गुणा करना गलत है मित्य धार्णा 2 एक दिन शिक्षक ने बच्चों से सवाल पूछा क्या दो संख्याओं का गुणनफल हमेशा एक बड़ी संख्या होती है इस पर अमित्न जवाब दिया हाँ और निशा ने जवाब दिया नहीं तो बताइए कौन से ही है कई बार बच्चों की यह धार्णा होती है कि दो संख्याओं का गुणनफल हमेशा एक बड़ी संख्या होती है अगर उन्हें इसे सत्यापित करने के लिए कहा जाए तो वे दो पूर्ण संख्याओं के गुणन का उधारण देते हैं जैसे 7 गुणा 10 बराबर 70 10 गुणा 10 बराबर 100 5 गुणा 7 बराबर 35 और बताते हैं कि इन सभी का परिणाम दोनों संख्याओं से बड़ी संख्या है लेकिन यहाँ एक गलत समझ है पूर्ण संख्याओं का गुणनफल जरूर एक बड़ी संख्या होती है लेकिन क्या दशमलव संख्याओं का गुणा करने पर प्राप्त परिणाम भी एक बड़ी संख्या होती है विचार करे अब आपको जरूर समझाया होगा कि दशमलव संख्याओं का गुणा करने पर हमेशा एक बड़ी संख्या नहीं प्राप्त होती जैसे 0.02 गुण 0.04 बराबर है 0.08 के जो की एक छोटी संख्या है इसलिए सही समझ यह है कि 2 संख्याओं का गुणनफल हमेशा एक बड़ी संख्या नहीं होती यहां कुछ उधारण दिये हैं जिससे आप समझ सकते हैं कि दो संख्याओं का गुणनफल एक बड़ी संख्या भी हो सकती है और एक छोटी संख्या भी हो सकती है जैसे 1.2 गुणा 2.4 बराबर 2.88 यहां 2.88 दो संख्याओं से बड़ी है लेकिन 2.4 से छोटी है इन मिध्या धार्णाओं के साथ अकसर एक साधारण गलती भी की जाती है दशनलव संख्याओं का योग ये व्यवगलन करते समय जैसे दशनलव बिंदु को नीचे लिया जाता है ठीक वैसे ही गुणन करते समय भी दशनलव बिंदु को नीचे लिया जाता है यानि कि बच्चे दशनलव स्थानों की गिंती नहीं करते इससे गलत परिणाम प्राप्थ होता है सही समझ यह है कि गुणा की जाने वाले दशनलव संख्याओं के दशनलव बिंदू के बाद के अंकों की गिंती की जाती है और गुणा की जाने वाले संख्याओं में दशमलव बिंदू के बाद कुल कितने अंख है यह पता किया जाता है फिर परिनाम में दशमलव बिंदू रखते समय दाय से उतने ही अंख गिंद कर दशमलव बिंदू व्यक्त किया जाता है तो आज हमने देखी दशनलव संख्याओं के गुणन से संबंदित, मिथ्याधार्णाय और साधारण गलती आज हम सीखेंगे दशनलव संख्याओं का विभाजन मनिशा ने दुकान से तीन एक जैसे रुमाल लिये इने सजाने के लिए उसने इनके चारो और लेस लगाई अगर उसने तीनो रुमाल को लगाने के लिए चार दशनलव दो छो मीटर लंबी लेस का प्रयोग किया होगा तो उसने प्रतेक रुमाल के लिए कितनी लेस का प्रयोग किया होगा? यह पता करने के लिए हमें 4.26 को 3 से विभाज़त करना होगा यहां हमें दशनलव संख्या को एक उर्ण संख्या से विभाज़त करना होगा आईए इसे हल करे अगर हम एक वर्ग को एक एकाई मानते हैं तो पहली संख्या 4.26 हमें बताती हैं हमें कितने वर्ग छायांकित करने हैं और दूसरी संख्या 3 हमें बताती हैं हमें छायांकित भागों को कितने बराबर भागों में बाटना हैं 4.96 को निरूपित करने के लिए हम 4 पूर्णवर्ग और 1 वर्ग का 2 दशांश और 6 शतांश भाग चायांकित करेंगे। अब आईए 4.26 को 3 बराबर भागों में विभाजित करें। क्या आप बता सकते हैं, हम चार इकाईयों को तीन बराबर भागों में कैसे विभाजित करेंगे? सोचिए, सोचिए. चलिए हम बताते हैं, हम प्रतेक भाग में एक-एक इकाई रख सकते हैं. ऐसा करने पर एक इकाई शेश रहेगी. इसे विभाजित करने के लिए, हमें इसे दशांच भागों में बाटना होगा. अब यहां कुल दस जमा दो, यानि के बारा दशांच भाग है. इसे तीन बराबर भागों में बाटने पर, प्रतेक भाग में चार दशांच आएंगे. हम बचे चार दशांच को भी तीन बराबर भागों में बाटेंगे. इससे प्रतेक भाग में दो शतांच आएंगे. अब आप देख सकते हैं कि प्रतेक भाग में एक इकाई है, चार दशांच है, और दो शतांच है. इस तरह से प्रतेक भाग होगा एक दशमलव चार दो. दशमलव 4-2 मीटर लेस का प्रयोग किया होगा गनित में दशमलव संख्याओं का विभाजन करने के लिए पहले हम इन्हें भिन्नों के रूप में व्यक्त कर सकते हैं फिर हम इनका विभाजन करेंगे भिन्नों का विभाजन करने के लिए हम विभाजित की जाने वली संख्या को वैसा का वैसा रखते हैं और दूसरी संख्या के व्यूत करम यानि रेसिप्रोकल से इसे गुणा करते हैं इस तरह से हमें परिणाम प्राप्त होगा 1.42 अब मान लिजिए उसने तीनों रुमाल के लिए 4.27 मीटर लेस का प्रयोग किया होता तो उसे प्रत्यक रुमाल के लिए कितनी लेस आवश्यक होती चलिए ग्याद करें इसके लिए हम 4.27 को 3 से भाग देंगे अब चलिए 427 को 3 से भाग दे भाग देने पर हमें भागफल प्राप्त होता है 142 लेकिन यहां 6 शून्य नहीं है ऐसी स्थिती में हम भाग दी जा रही संख्या के दाई और दशमलव बिंदू रखते हैं और इसके बाद एक शून्य लेते हैं अब आप जरूर जानते होंगे कि इस प्रकार शून्य लेने से संख्या के मान में कोई बदलाव नहीं होता अब हम इस शून्य को नीचे शेश के दाई और रखेंगे जिससे संख्या बन जाएगी 10 चूकि हम दशमलव के बाद वाले अंकों का विभाजन कर रहे हैं इसलिए अब हम भागफल में भी अंतिम अंक के दाई और दशमलव बिंदू रखेंगे अब हम देखते हैं कि 3 को 3 से गुणा करने पर हमें 10 के निकटम मान वाली लेकिन छोटे मान वाली संख्या प्राप्त होती है 9 इसलिए हम भागफल में दशमलव बिंदू के दाई और 3 लिखेंगे और 6 10 से 9 को घटाएंगे अब फिर से हमें 6 एक प्राप्त होगा फिर से हम भाग दी जाने वाली संख्या में शून्य लेंगे फिर से 6 बन जाएगा 10 और फिर से हम विभाजन दोराएंगे इस प्रकार हम विभाजन करते जाएंगे तो हमें भागफल में इस प्रकार संख्या प्राप्त होगी यह कभी समाप्त नहीं होगी इसलिए हम संख्या को जरूरत के अनुसार जितने चाहिए उतने अंक तक ही सीमित रखते हैं जैसे यहां हम 142.3 तक ही लेंगे तो अब हम 4.27 विभाजित 3 को 142.3 गुना 1 बटे 100 लिख सकते हैं इसे ही हम 142.3 बटे 100 इस प्रकार लिखते हैं 100 से विभाजन करने के लिए हम दशमलव बिंदु को 2 स्थान बाई और सरकाते हैं इसे परिणाम प्राप्त होगा 1.4.23 अब आईए जाने 1.2 संख्या को दूसरी दशमलव संख्या से कैसे विभाजित किया जाता है एक व्यक्ति 7.2 किलोमीटर की दूरी तय करता है यदि उसे इतनी दूरी तय करने के लिए 1.2 घंटे समय लगता है तो प्रती घंटे में वह कितनी दूरी तय कर पाएगा यह पता करने के लिए हमें 7.2 किलोमीटर को 1.2 घंटे समय से विभाजित करना होगा जैसा कि आप देख सकते हैं यहां हम 1.2 संख्या को दूसरी दशमलव संख्या से विभाजित कर रहे हैं आइए 7.2 विभाजित 1.2 का भागफर प्राप्त करें 7.2 विभाजित 1.2 इस विभाजन का अर्थ है 7.2 में से 1.2 के कितने समुह बनाए जा सकते हैं तो आइए पहले विभाजित की जाने वाले संख्या को निरूपित करें यहां हम इस प्रकार करेंगे आइए इन में से 1.2 यानि की एक एकाई और दो दशांच लेकर एक समुह बनाए इस प्रकार हम 7.2 में से 1.2 के 6 समुह बना सकते हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि 7.2 विभाजित 1.2 बराबर 6 है भागफर प्राप्त करने के लिए एक तरीका यह है कि हम विभाजन की जाने वाली दश्यमलव संख्याओं को भिन्नो के रूप में लिखे 7.2 को 72 बटे 10 लिखा जा सकता है और 1.2 को 12 बटे 10 लिखा जा सकता है 72 बटे 10 विभाजित 12 बटे 10 क्या अब आप बता सकते हैं हम भिन्नो का यह विभाजन कैसे करेंगे सोचिये सोचिये सही पहचाना हम पहली संख्या को वैसा का वैसा रखेंगे और इससे दूसरी संख्या के व्यूतक्रम यानि रेसिप्रोकल से गुणा करेंगे अब 10 को 10 से विभाजित कर इनको रद किया जा सकता है अब विभाजन बन जाएगा 22 विभाजत 12 इसका परिणाम है 6 इसलिए व्यक्ति प्रती घंटे 6 किलोमीटर दूरी तै करता होगा इसी को आसानी से करने का एक और तरीका है कि हम 7.2 और 1.2 को एक के नीचे एक अंश और हर के रूप में लिखे अब हम प्रयास करेंगे कि हर एक पूर्ण संख्या हो इसके लिए हम हर को 10 से गुणा कर सकते हैं मान समान रखने के लिए हमें अंश को भी 10 से गुणा करना होगा इस तरह से 1.2 को 10 से गुणा करने पर दशनलव बिंदु एक स्थान से दाई और सरक जाएगा चुकि अब दशनलव बिंदु के बाद कोई भी अंक नहीं है इसे हम नजर अंदास कर सकते हैं इसी तरह अंश में हमें संख्या प्राप्थ होगी 72 अब हम 72 को 12 से विभाजित करेंगे इससे हमें परिणाम प्राप्थ होगा 6 अब आईए देखे दशनलव संख्याओं को 10,100,000 जैसी संख्याओं से विभाजित करने की एक आकरशक विधी यहां दशनलव संख्या 3,316.4 को 10,100,000, 10,000 से विभाजित कर इनके परिणाम व्यक्त किये गए हैं मज़ेदार बात यह है विभाजित की जाने वली संख्या और परिणाम में अंक समान है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे कि 10 से गुनज में जितने शून्य है दशनलव बिंदू उतने स्थान बाई और सरक्ता दिखाई देता है जैसे 10 में एक शून्य है इसलिए दशनलव बिंदू एक स्थान से बाई और सरका सौ में दो शून्य है इसलिए दशनलव बिंदू दो स्थान बाई और सरका है इसी प्रकार हजार में तीन शून्य है इसलिए दशनलव बिंदू तीन स्थान बाई और सरका है इसी क्रम को हम आगे बढ़ाते हुए हम देख सकते हैं कि दस हजार से विभाजन करने पर दशमलव बिंदु चार स्थान बाई और सरग गया है इससे आपको क्या पता चलता है? सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं जब किसी दशमलव संख्या को दस या दस के गुनच जैसे सो, हजार, दस हजार से विभाजित किया जाए तो परिणाम और दशमलव संख्या के अंक समान रहते हैं लेकिन दशमलव बिंदु उतने स्थान बाई और सरगता है जितने एक पर शून्य होते हैं तो आज हमने सीखा दशमलव संख्याओं का विभाजन अगले वीडियो में कुछ उधारणों से इसे और अच्छे से जानेंगे आज हम देखेंगे दशमलव संख्याओं के विभाजन के उधारण मनीश ने अपने घर की दिवारों को पेंट किया उसे चार एक जैसी दिवारों को पेंट करने के लिए 7.9 दो लिटर रंग की जरूरत पड़ी यदि उसने सभी दिवारों के लिए बराबर मात्रा में रंग का प्रयोग किया होगा तो उसके द्वारा प्रत्यक दिवार के लिए प्रयोग की गई रंग की मात्रा ग्याद कीजिए उधारण से पता चलता है कि मनीश ने चार दिवारों को पेंट किया जिसके लिए उसे कुल 7.9 नौ 2 लिटर रंग की जरुरत पड़ी उसे एक दिवार को पेंट करने के लिए कितना रंग लगा यह पता करने के लिए हमें 7.9 नौ 2 को 4 से विभाजित करना होगा तो आईए 7.9 नौ 2 विभाजित 4 का भागफल ग्याद करें हम 7.9 को 792 बटे 100 इस प्रकार लिख सकते हैं इस तरह से विभाजन बन जाएगा 792 बटे 100 विभाजित 4 विभाजन का परिणाम ग्याद करने के लिए हम पहली संख्या 792 बटे 100 को वैसा का वैसा लिखेंगे और इससे दूसरी संख्या 4 के व्योद्क्रम यानि रेसिप्रोकल एक बटे 4 से गुना करेंगे 792 बटे 100 गुना 1 बटे 4 बराबर 792 गुना 1 बटे 100 गुना 4 इसी को हम एक गुना 792 बटे 100 गुना 4 लिख सकते हैं क्या आप बता सकते हैं 792 गुना 1 बराबर एक गुना 792 क्यो लिख सकते हैं सोचे सोचे क्योंकि दो संख्याओं का गुणन क्रम विनिमय यानि कम्यूटेटिव है यानि कि किसी भी क्रम में किया जा सकता है एक गुणा साथ सो बानवे बटे सो गुणा चार इसी को हम एक बटे सो गुणा साथ सो बानवे बटे चार इस प्रकार लिख सकते हैं 792 को 4 से विभाजत करने पर परिणाम प्राप्त होगा 198 और एक बटे 100 गुना 198 बराबर 1.98 इसलिए हम कह सकते हैं कि मनीश को एक दिवार पेंट करने के लिए 1.98 लिटर रंग लगा अगला उधारण एक हवाई जहाज 2.3 घंटे में 3076.48 किलोमीटर की दूरी तै करता है पता कीजिए वो प्रती घंटे में कितने किलोमीटर दूर जाता होगा उधारण से यहाँ पता चलता है कि हवाई जहाज 2.3 घंटे समय में 3076.48 किलोमीटर की दूरी तै करता है अगर हमें पता करना है कि वो प्रती घंटे में कितने किलोमीटर दूर जाता है तो इसके लिए हमें 3076.48 को 2.3 से विभाज़त करना होगा तो आईए 3076.48 विभाज़त 2.3 का परिणाम ग्याद करें दो दशनलव संख्याओं का विभाजन करने का हम एक और तरीका देखेंगे पहले हम इस विभाजन को 3076.48 बटे 2.3 इस प्रकार भिन्न के रूप में लिखेंगे फिर हम हर को एक पूर्ण संख्या में परिवर्दित करेंगे ज़रा सोचिए यह हम कैसे करेंगे? सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं अगर हम अंच और हर दोनों को 10 से गुना करेंगे तो अंच और हर के अंग तो समान रहेंगे लेकिन दशमलव बिंदू एक स्थान से दाई और सरक जाएगा 23 के बाद दशमलव बिंदू है और इसके बाद कोई भी अंक नहीं है अब हम कह सकते हैं कि यहां दशमलव संख्या का सिर्फ पूर्ण भाग ही है इसलिए हम दशमलव बिंदू को नजर अंदास कर सकते हैं इस तरह संख्येप में हम कह सकते हैं कि अगर यहां अंश और हर का दशमलव बिंदू एक स्थान से दाई और सरकाया जाए तो हमें हर के स्थान पर एक पूर्ण संख्या प्राप्त होगी अब हम 3764.8 को 23 से विभाज़त करेंगे आईए इसे लंबे भाजन यानि लॉंग डिविजन से हल करें यहां 3764.8 भाज्य है और 23 भाजक विभाजन करने के लिए पहले हम देखते हैं कि यहां भाज्य का पूर्ण भाग भाजक से छोटा है या बड़ा यहां 3764.23 से बड़ा है इसलिए हम इसे विभाज़त कर सकते हैं पूर्ण भाग को विभाज़त करने पर हमें भागफल का पूर्ण भाग 1337 प्राप्त होगा और 613 बचेंगे अब अगला अंक 8 है जो दशनलव बिंदू के बाद है इसलिए हम भागफल के पूर्ण भाग के बाद दशनलव बिंदू रखेंगे और 8 को नीचे लेंगे इससे अब संख्या बनी 138 अब हम 138 को 23 से विभाज़त करेंगे 23 गुना 6 करने पर हमें 138 प्राप्त होता है इसलिए भागफल में दशनलव बिंदू के बाद 6 लिखेंगे और 138 से 138 का व्यवकलन करेंगे यहां 6 शून्य है इस तरह से हमने 3764 दशनलव आठ विभाज़त 23 का परिणाम प्राप्त कर लिया है 1337 दशनलव 6 तो हम कह सकते हैं कि हवाई जहास प्रती घंटे 1337 दशनलव 6 किलो मिटर दूर जाता है तो आज हमने देखे दशनलव संख्याओं के विभाजन के उधारण अगले वीडियो में इनसे संबंदित मिथ्याधारनाओं को दूर करेंगे आज हम देखेंगे दशनलव संख्याओं के विभाजन से संबंदित मिथ्याधारनाओं मिथ्याधारना एक हरशिता एक वाल हैंगिंग बना रही है उसने 6.6 मीटर लंबी रिबिन ली और वह इसके 330 भाग बनाना चाती है पता कीजिए प्रतिक तुकडे की लंबाई क्या होगी विभाजन करते समय चात्रों में अक्सर यहाँ गलत धारना होती है कि बड़ी संख्या को छोटी संख्या से विभाजित किया जाना चाहिए इसलिए वे 330 को 6.6 से विभाजित करते हैं इससे उन्हें परिणाम प्राप्त होता है 50 जो की एक गलत जवाब है इसलिए option एक गलत है यहाँ हर्शिता ने 6.6 मीटर को 330 भागों में विभाजित किया है इसलिए प्रतिक भाग की लंबाई 6.6 विभाजित 330 से प्राप्त की जाएगी यहाँ विभाजित हम निम्नप्रकार से कर सकते हैं वीडियो रोक कर इसे समझे 6.6 विभाजित 330 बराबर 0.02 इस तरह से प्रतिक तुकड़े की लंबाई होगी 0.02 मीटर मित्याधार्ना 2 रोशन और मूहन विभाजित की समझ पर चर्चा कर रहे थे रोशन ने कहा कि विभाजन का परिणाम हमेशा एक छोटी संख्या होती है जबकि मूहन ने कहा कि विभाजन का परिणाम एक बड़ी संख्या भी हो सकती है तो बताईए कौन सही है कुछ चात्रों को यहाँ मिध्याधार्ना होती है कि गुणन का परिणाम हमेशा एक बड़ी संख्या होती है। इसी प्रकार उन्हें यह भी मिथ्याधार्णा होती है कि विभाजन का परिणाम हमेशा एक छोटी संख्या होती है। आये इस मिध्याधार्णा को दूर करें, अगर हम 6 को 2 से विभाजित करें, तो हमें परिणाम प्राप्त होता है 3, लेकिन अगर हम 6 को 0.2 से विभाजित करें, तो हमें परिणाम प्राप्त होगा 30, तो हम कह सकते हैं कि विभाजन का परिणाम हमेशा एक छोटी संख्या नहीं हो सकती याने कि रोशन की समझ गलत है इसलिए option एक गलत है चुकि मोहन ने सही समझा कि विभाजन का परिणाम एक बड़ी संख्या भी हो सकती है इसलिए मोहन की समझ सही है इसलिए option दो सही है तो आज हमने देखी दशनलव संख्याओं के विभाजन से संबंदित मित्याधार्ना है